हेलो, आप सब कैसे हैं? आशा करती हूँ आप सब बहुत बहुत अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। और मैं अनीता सिंह, Anita Ki Zindagi में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो गाइज, अब तक जिसने भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो गाइज, आज मैं इस वीडियो में दिखाने वाली हूँ आप लोगों को जो कि बिरयानी, क्योंकि मैं बिरयानी आज बनाई हूँ, वेज बिरयानी। तो देखिए मैं वेज बिरयानी अपने घर किस तरह से बनाई हूँ और किस तरीके से मैं बनाती हूँ, क्या-क्या मैं उसमें डालती हूँ। और अगर आप लोग को पसंद आए तो अपने घर में एक बार मेरे तरीके से बनाए हुए ज़रूर एक बार बना कर खाइएगा या बनवा कर खाइएगा। तो गाइज, मैंने सोच रहा था अभी पिछली वीडियो मैंने अपने वेज बिरयानी नहीं बना कर डाली थी, तो आज संडे का दिन है, तो संडे में थोड़ा फुर्सत रहता है गाइज, इसलिए कि बच्चे के तो स्कूल भी खुल गई है इस समय, तो संडे है तो बंद है। और हमारे जो हस्बैंड हैं यानी पतिदेव जी हैं तो भी आज घर पर हैं, तो भी फुर्सत में हैं। तो जो खाना हमारे होते हैं तो खाना में थोड़ा जल्दबाजी नहीं है, थोड़ा अरे काम तो हम लोग की छुट्टी कहाँ है, संडे हो या मंडे रोज़ हम लोग को लगा रहना है। लेकिन एक होता है ना कि जल्दी जल्दी करो, जल्दी तैयार करो, जल्दी जाना है, बच्चे को जल्दी स्कूल जाना है, तो हस्बैंड है तो जल्दी ड्यूटी जाना है, गाड़ी की समय हो गई है, जल्दी करो जल्दी करो। तो संडे एक दिन आता है तो ये बस यही होता है कि जो भी काम मैं करती हूँ थोड़ा दिमाग को अपना अस्थिर करके और निश्चिंत से करती हूँ। तो थोड़ा समय था तो सोचा कि आज मैं बिरयानी बनाऊँ और आप लोग के साथ शेयर करूँ। तो देखिए मेरा बिरयानी किस तरीके से मैं बनाई हूँ और मेरे तरीके से बनाए हुए आप लोग एक बार ज़रूर बनाकर अपने घर में खाइएगा और कमेंट करके बताइएगा कि किस तरह का उसका जो टेस्ट है, कैसा लग रहा है आप लोग को। हम लोग को तो बहुत अच्छा लगता है गाइज, क्योंकि हम लोग जो किचन में रहते हैं, हम महिलाएं, तो थोड़ा तरह तरह के खाना बदल बदल के बनाना चाहिए, क्योंकि बस हम लोग की काम ही क्या है और ड्यूटी क्या है, बस खाना करना, खाना करना। तो चलिए किचन में ले चलती हूँ आप लोग को। तो मैं अब आ गई हूँ किचन में अपने कैमरा को लेकर। तो गाइज ये देखिए मैं पानी पहले रखती हूँ, क्योंकि पहले मैं चावल को बॉयल करूँगी और वो हल्की सी बॉयल करना है। तो बस इलायची और चार हरी मिर्च और दालचीनी, नमक और थोड़ी सी तेल जो सरसों के होता है, तो उसको डाल दी। और गाय जी देखिए जो प्याज होता है उसको पतले पतले से कट करके उसको फ्राई कर ली हूँ। और हरी जो हमारे धनिया पत्ता हो गया और ये जी गोभी और पनीर और बीन्स है और हरी मिर्च और लहसुन अदरक की ये पेस्ट है और जो बोलते हैं मटर यानी छेमी है तो उसको भी हल्की से ही बॉयल कर ली हूँ और ये मेरा चावल हो गया। तो गाय ये चावल जो बासमती राइस बोलते हैं, वो चावल है, इसको अच्छी तरह से साफ़ कर ली हूँ। तो गाय जी तो चावल हमारे यहाँ नहीं होता है, मैं ख़रीद कर लाई हूँ, क्योंकि हमारे यहाँ लोग बुनते हैं तो जो नॉर्मल से चावल जैसे कतरनी सोनाचूर हो गया, वही होता है। तो ये जो आपको मर्ज़ी के ऊपर है, जितने आप सब्ज़ियाँ उसमें डाल सकती हैं, आप डाल सकती हैं। लेकिन मेरे यहाँ जो है तो बस वही मैं डाली हूँ, गाजर हो गया, गाजर, बीन्स और फूलगोभी और पनीर। तो देखिए मैं सबको पहले फ्राई कर ली हूँ अच्छे से। तो ये मेरा पनीर हो गया। गाइज, पहले पतले पतले से जो हमारे पनीर होते हैं उसको कट कर लीजिए और जो बीन्स, गोभी और गाजर हो गया उस सबको मैं फ्राई कर ली हूँ। और फ्राई करने के बाद एक कंटेनर में उसको रख रही हूँ। गाइस बहुत टेस्टी बनता है, एक बार बनाकर अपने यहाँ खाइएगा गाइस। और गाइस ये तो मेरी बेटी बना रही है, स्वाद अनुसार नमक डाल दी। ये मेरी आज बेटी की ये उसका जो पसंद है, ये सब बहुत पसंद करती है गाइज। और उसका हर कुछ करने के उसका जो होता है ना कि ज्ञान, तो उसी तरह उसको हर चीज़ करने की ज्ञान हो गया होता है और हर चीज़ के लिए शौक़ रखती है करने के लिए। तो ये जो हल्दी हो गया और रेड चिली पाउडर हो गया, बस ऊपर में मैं डाल दे रही हूँ। और जो हरी इलायची होता है उसको दो चार गो से अपना थोड़े से निचोड़ कर डाल दिए। और जो गरम मसाला खाड़ वाला होता है गाइज वो पड़ता है। और साबुत जो होता है जीरा उसको खाड़ डाल दी। जो हमारे यहाँ लहसुन अदरक का जो पेस्ट हम अपने घर में बनाते हैं वो ऐसे लोग कितने लोग बाहर से भी ख़रीद कर लाते हैं, तो बाहर के हम पसंद नहीं करते हैं। और जो हरी मिर्च जो है उसको कट करके लंबी लंबी सी उस सबको डाल दी। और जो हरी धनिया पत्ता था उसको भी डाल दी।
तो गाइस यहाँ पर जो हमारे पानी था वो बॉयल हो रहा था तो मैं इसमें अपने चावल को डाल दी। ऐसे तो आप लोग को ही पता होगा, चावल हम डालते हैं तो थोड़ी सी अग्नि माता को चढ़ा देते हैं घुमाकर। तो यहाँ बस थोड़ी सी उसमें बॉयल आने देंगे और इसमें दही पड़ता है, ये मेरा दही हो गया। और जो खाने वाला रेड कलर होता है गाइस, बस एक चुटकी उसमें डाल दी और डालकर चम्मच से इधर उधर उसको अच्छी तरह से फेंट लूँगी। तो देखिए उधर मेरा फेंटा गया और इधर मेरा चावल है वो बॉयल हो गया। इसको कम से कम पचास परसेंट तक पकाया जाता है इसको पहले। तो उसको किसी बर्तन में मैं छान ली और देखिए सबको मैं फेंट कर पाँच मिनट उसको छोड़ दी सेट होने के लिए। और जो मेरा ये प्याज था जो फ्राई करके रखी थी गाइस, उसको मैं गैस पर बस इसको थोड़ी सी डाल दी। जो हमारे जो कढ़ाई हो गर्म हो गया तो, और जो मैं सब्जियाँ को फेंट कर दही में रखी थी उसको मैं डाल दे रही हूँ, क्योंकि इसको थोड़ी सी ही पकाया जाता है शुरू में, क्योंकि जो हमारी सब्जियाँ हो तो पकी हुई है पहले से। तो बस इधर उधर दो चार मिनट तक इसको पकने देंगे। बहुत टेस्टी बनता है, एक बार बनाइएगा। हम जाते हैं रेस्टोरेंट में और वेज भी बिरयानी का मांगते हैं तो वहाँ पर बहुत महंगी सी मिलती है गाइज। हम लोग घर में बनाते रहेंगे तो पूरे फैमिली भी पसंद से खाएंगे लोग। ये जो मेरा मटर हो गया थोड़ी सी उसमें डाल दी। इसमें ऐसा होता है कि आपकी मर्जी के ऊपर रहता है, जितनी से जितनी सब्जियां हो आप डाल सकती हैं। जितना मेरे यहाँ था तो उतना ही मैं डाली और गरम मसाला डाल दी। और ये जो मेरा काजू हो गया, सबको डालकर अच्छी तरह से दो तीन मिनट तक इसको पकाई। तो देखिए मेरा पक गया। तो मैं इसमें ये मेरा चावल की जो पानी होता है अच्छी तरह से निकल गया है। तो मैं इसमें चावल डाल दी चारों तरफ से अपने कढ़ाई में। तो देखिए चारों तरफ जो मेरा सब्जियां था उन नीचे में है और ऊपर से चावल चारों तरफ से सेट कर दी हूँ। और चावल सेट करने के बाद थोड़ी सी मेरे जो मेरा प्याज था तो उसको मैं बचा कर रखी थी ऊपर से डालने के लिए। और ये जो कलर दिख रहा है गाय, जो खाने वाला कलर होता है रेड वाला, बस एक चुटकी उसको भी ऊपर से कलर को चेंज होने के लिए डाल दी।
और जो मेरा तेल हो गया, सॉरी ये घी मेरा है गाइस, तेल बोल दी, बस एक चम्मच घी ऊपर से डाल दिए। और जो इसका जो चावल का पानी बचा था तो उसको रखा जाता है, फेंकना नहीं चाहिए। जो हमारे नीचे में सब्जी है या चावल तो थोड़ा कम ही पका है तो जो पानी था तो उसको ऊपर से अपने अनुसार एक एक चम्मच या छलनी जितने चावल हो उसी के अनुसार डाल दीजिए। और जो हरी धनिया पत्ता है उसको ऊपर से इसको खुशबू आने के लिए ऊपर से डाल दीजिए गाइस। तो देखिए मेरी ये बेटी डाल रही है, बना रही है गाइस, मैं वीडियो बना रही हूँ। और जो मेरा प्याज था तो ऊपर से प्याज भी डाल दी। उसको हर चीज़ करने का उसको जो होता है ना गुण, उसको हर चीज़ करने का गुण है गाइज। और हर चीज़ करने को शौक़ रखती है अपने अंदर। तो देखिए ऊपर से डाल रही है, माँ बेटी मिलकर हम दोनों बना रहे हैं वीडियो। कभी वो वीडियो बनाती है तो मैं करती हूँ, कभी मैं वीडियो बनाती हूँ तो वो करती है। तो ऊपर से जो हमारे काजू हो गया तो वो डाल दी। तो गाइज देखिए मैं गैस पर चढ़ा दी हूँ और ढक्कन से ढक दी। तो गाइस देखिए मेरा ये बनकर तैयार हो गया है और बहुत सुंदर सी खुशबू आ रही है। वाह, बहुत अच्छा लग रहा है गाइज। कहा जाता है ना जो चीज़ देखने में अच्छी लगता है वो खाने में भी उसमें बहुत सारे स्वाद होगा। तो गाइज अब इसमें प्लेट में हम निकाल रही है। ये हमारे संडे का ये इसको खाना समझिए, रूटीन समझिए। कभी संडे की फुर्सत में रहते हैं तो हमारे यहाँ ऐसा ऐसा चीज़ बनते रहता है गाइज। तो गाइज कमेंट करके बताइएगा कि मेरा ये वीडियो कैसा आप लोग के लग रहा है और कैसा इसका टेस्ट है। इसका एक बार अपने घर में इस तरीके से बनाकर खाइए गाइज। तो प्याज से इसको थोड़ी सी गार्निश कर दी और इसमें से मैं टेस्ट कराऊंगी आप लोगों को। तो हमारे जो खाना है बनकर तैयार हो गया है। तो आप लोग भी टेस्ट कर लीजिए और टेस्ट करके बताइएगा कैसा इसका स्वाद है। तो फिर मैं अगले वीडियो में मिलती हूँ।